छत्तीसगढ़ की 11 लोकसभा सीटों को लेकर आए एक अनुमान ने प्रदेश में फिर से तहलका मचा दिया है। बता दें कि देश भर में अभी भी लोकतंत्र का महापर्व जारी है। पांच चरणों में मतदान हो चले हैं और केवल दो चरणों के मतदान ही बाकी हैं। इस बीच छत्तीसगढ़ को लेकर सट्टा बाजार का एक अनुमान आया है। इस अनुमान के चलते बीजेपी की जहां बल्ले बल्ले हो रही है, तो वहां कांग्रेस के सर एक बार फिर टेंशन का ठीकरा फूटा है। जय जोहार साथियों, आप देख रहे हैं chhattisgarh tak, मैं हूं आपके साथ पूजा शर्मा। बता दें कि छत्तीसगढ़ में तीन चरणों में चुनाव संपन्न हो चले हैं और अब इंतजार है तो 4 जून का, और जिस दिन ये स्पष्ट हो जाएगा कि 11 में से 11 सीटों पर जीत के दावे बीजेपी और कांग्रेस के किसके पूरे होते नजर आ रहे हैं। कांग्रेस जहां लगातार ये कह रही है कि इस बार बीजेपी से ज्यादा सीटें जीतेंगी, तो वहीं बीजेपी दूसरी ओर 11 कमल खिलाकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को समर्पित करने की बात कहते सुने जा रहे हैं। लेकिन अब इस बीच ये जो अनुमान है बीजेपी का, बीजेपी की बीजेपी का ये जो सपना है 11 में से 11 सीट पर जीत का, ये पूरा होता नजर आ रहा है। वहीं बीजेपी से ज्यादा सीट जीतने का जो सपना और जो दावा कांग्रेस कर रही है, ये कहीं ना कहीं ध्वस्त होता नजर आ रहा है और लग रहा है कांग्रेस को एक बड़ा झटका। बता दें, फलोदी सट्टा बाजार का एक नया अनुमान जारी हुआ है, जिसमें फलोदी सट्टा बाजार ने 11 लोकसभा सीटों वाले छत्तीसगढ़ को लेकर एक नया आंकड़ा जारी किया। उनके इस आंकड़े के मुताबिक यहां पर 11 सीटों में से 10 सीटें बीजेपी के पाले में जाती नजर आ रही है। वहीं कांग्रेस को केवल एक सीटों पर ही संतोष करना होगा। बता दें, साल 2019 में जब लोकसभा का चुनाव हुआ था, तब कांग्रेस दो सीटों पर कब्जा जमाने में सफल हुई थी। वहीं बीजेपी के पाले में 9 सीटें आई थी, लेकिन इस बार बीजेपी की सीट में बढ़त हो रही है और वो एक सीट कांग्रेस के पास जाती नजर आ रही है। यानी कि जो कांग्रेस की दो सीटों में से एक सीट खिसकती नजर आ रही है और वो एक सीट कौन है, इसको लेकर भी ये अनुमान लगाया जा रहा है कि पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, जो राजनांदगांव लोकसभा सीट से यहाँ पर चुनाव लड़े थे, वो यहाँ पर जीतते नजर आ रहे हैं। हालांकि इस पे अभी तक किसी भी तरह से स्पष्ट बातें निकलकर सामने नहीं आ रही है कि हालांकि वो एक सीट कौन सी है, लेकिन ये अनुमान जरूर लगाया जा रहा है कि भूपेश बघेल राजनांदगांव से जीत रहे हैं। लेकिन यहाँ पर कांग्रेस को एक बड़ा झटका लगा। बता दें, साल 2023 के विधानसभा चुनाव में जब फलोदी सट्टा बाजार ने जो आंकड़े जारी किए थे, उसके मुताबिक कांग्रेस दोबारा सत्ता में आ रही थी और बीजेपी की भले जो सीटें हैं, पंद्रह सीटों में से जो सिमट गई थी बीजेपी, वो बढ़ने के आंकड़े फलोदी सट्टा बाजार ने जारी किए थे। लेकिन अब जिस तरह से लोकसभा चुनाव को लेकर यहाँ पर बातें निकलकर सामने आ रही है, क्योंकि विधानसभा चुनाव का जो अनुमान था फलोदी सट्टा बाजार का वो पूरी तरह से ध्वस्त हो गया, क्योंकि बीजेपी की यहाँ पर सरकार बन गई। ऐसे में हालांकि अब जब ये अनुमान निकलकर सामने आ रहा है लोकसभा चुनाव को लेकर, इन अनुमानों में कितनी सच्चाई है ये चार जून को पता चलेगा, क्योंकि ये आंकड़े हैं, रिजल्ट इससे उलट भी हो सकते हैं। लेकिन जिस तरह से यहाँ पर अनुमान निकल कर आ रहे हैं, इससे पहले भी तमाम तरह के ओपिनियन पोल्स आए हैं और उसमें भी ग्यारह में से ग्यारह सीट बीजेपी के पाले में जाते नजर आ रही है। और अब फलोदी के इस अनुमान ने एक बार फिर से छत्तीसगढ़ में हड़कंप मचा दिया है। जिस तरह से इस बार लोकसभा का चुनाव हुआ छत्तीसगढ़ में, माना जा रहा था कि चार सीटों पर कांग्रेस सबसे ज्यादा मजबूत है। पहली सीट राजनांदगांव की, दूसरी सीट बस्तर की, तीसरी सीट कांकेर की और चौथी जो सीट है वो महासमुंद की मानी जा रही है, क्योंकि यहाँ पर जो कांग्रेस के दिग्गज नेता है उन्होंने चुनावी ताल ठोका। लेकिन अब इस अनुमान ने पूरी तरह से जो आंकड़े यहाँ पर निकाल कर दिए हैं, ये अनुमानों पर पानी फेर दिया है। अब ये देखना रोचक होगा कि ये जो अनुमान फलोदी का है, क्या विधानसभा चुनाव की तरह इस बार भी ये अनुमान हवाबाजी साबित होते हैं या फिर उनके इस अनुमान पर इस बार लोकसभा चुनाव का जो रिजल्ट है वो निकलकर सामने आता है, ये देखना बेहद रोचक होगा। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। छत्तीसगढ़ से जुड़ी ऐसी तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए chhattisgarh tak. जय जोहार, नमस्कार।